चलिए गाइस, तो स्टार्ट कर लेते हैं with our question number 5। So you all know your theory now, बस यही वाला theory you have to try to apply in as much of the best ways as possible, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं with question number 5। Okay, so let's start. X Limited requires 30,000 units per annum. अभी हम लोग जब भी सम पढ़ रहे हैं, I will request, okay, तुम्हारे दिमाग में अगर कुछ सिंबल्स आए तो यहाँ दिमाग में रखो, अगर बुक सामने है you can write it there. In any case हम लोग नोटबुक्स के अंदर भी लिखने वाले हैं। एक छोटा सा चीज, ये जो सिंबल्स का मैंने लिस्ट दिया ना, ये ICAI के लिए कुछ मैंडेट नहीं है कि तुमको यही वाले सिंबल्स यूज करने हैं, क्योंकि ICAI हर मॉड्यूल्स के अंदर कुछ ना कुछ सिंबल वो बदल देता है। पता नहीं उनको सपने के अंदर क्या आता है कि हमें को ये वाला वो अल्फाबेट यूज करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो these symbols, no, these are not standardized, okay, they keep on changing. So a better way exams के अंदर अगर सिंबल्स यूज करने वाले हो, just define them once, okay, that will ensure कि ये चीजों की वजह से एटलीस्ट अपने जो मार्क्स वगैरह हैं वो ना कटें, ठीक है। तो X Limited requires 30,000 units per annum, बेटा ये ए हो जाएगा, ठीक है। आगे the purchase price per unit is 10। मेरे को बोलो 10 रुपीज कौन सा कॉस्ट होएगा, ये कौन सा कॉस्ट हो जाएगा, CPU, ये तुम्हारा परचेज कॉस्ट है ना। आगे and cost of placing an order with the supplier is 100। तो मेरे को बोलो 100 क्या होएगा बेटा, CA, this is cost of placing an order, तो आप ये आपका ऑर्डरिंग कॉस्ट हो जाएगा, बोले तो CA।
ये
The firm finances is working capital, the firm finances is working capital with bank overdraft at 15% per annum. चलो ठीक है,
किसी का माइक चालू है।
जस्ट सेक। आगे the firm finances is working capital with bank overdraft, ठीक है, at 15% rate of interest per annum. Obviously 15% तुम्हारा क्या हो जाएगा बेटा, वो आई हो जाएगा, ठीक है।
आई।
आगे फाइंड, अभी देखो तुमको मेरे को ये बोलने का है कि तुम कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करेगा, ठीक है। You have choice of first, second, third, तो हमें फाइंड पर वो आ गया, ठीक है। फाइंड the quantity, actually अभी अभी वो बोल ही सकते हो, बोलो फर्स्ट वाला, ऑल्दो वो क्योंकि वैसे भी second and third in any particular case give you cost यार, okay, first is the only one that will give you in this case the quantity. Find the quantity that firm should buy every time to minimize, देखो क्या लिखा है, inventory associated cost. Inventory associated cost बोले तो T, और T किधर मिनिमाइज होता है, EOQ पर, ठीक है। So therefore in any case आप लोगों को तो यहां पर EOQ ही निकालना है, ठीक है। आगे Also find relevant inventory cost. तो यहां पर अभी आप लोग रेलेवेंट इन्वेंट्री कॉस्ट निकालो, मतलब यहां पर उन लोगों ने क्या बोला हुआ है कि आप टी निकाल दो। इस पार्ट के अंदर उन लोगों ने क्या बोला था, वो वाली क्वांटिटी निकालो जिससे टी कम होता है। तो वो वाली क्वांटिटी जिससे टी कम होता है, that quantity is called as EOQ। और आगे लास्ट पार्ट के अंदर उन लोगों ने क्या बोल दिया कि आप टी भी निकाल देना। तो चलो ठीक है, टी भी निकाल ही देंगे। ओके, तो प्रथम वो ठीक है बेटा, ऑल्दो लास्ट के अंदर आप परचेज कॉस्ट मत इंक्लूड करो, ठीक है। तो we all will start. आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, मैं तुमको फर्स्ट क्वेश्चन वैसे सॉल्व वो करवा रहा हूं, बाकी क्वेश्चंस भी वैसे ही करवाऊंगा, लेकिन सिंबल्स हर क्वेश्चन के अंदर मैं डिफाइन वो नहीं करूंगा। एग्जाम्स के अंदर प्लीज डिफाइन देम। ओके, तो यहां पे you all write down question number 5 A, number of units of raw materials to be purchased in 1 year is equal to, इस क्वेश्चन के अंदर ए कितना था, 30,000 यूनिट्स। आगे सीपीयू दिया हुआ था, सीपीयू को डिफाइन करने की कोई जरूरत नहीं है, वो तो दुनिया के अंदर वो स्टैंडर्ड सिंबल ही है बेटा 10, ठीक है। उसके बाद CA, this is ordering cost per order ₹100, ठीक है। उसके बाद यहां पे लिखो I interest rate per annum is equal to 15%। और उसके बाद सुनो, एक ना यहां पर CI लिख लेंगे हमेशा। CI क्या होता है बेटा, it is carrying cost per unit per annum. अच्छा, कैरिंग कॉस्ट कैसे मिलता है, CPU into I। CPU 10 है, आई जो है 15% है, रुपीज 1.5। अच्छा, मेरी एक बात मानना हमेशा, 1.5 के आगे हमेशा लिखना per unit per annum. Obviously ये पर यूनिट है क्योंकि ये भी पर यूनिट है। अपार्ट फ्रॉम that ये पर एनम भी है क्योंकि इंटरेस्ट रेट पर एनम है। हमेशा इंश्योर किया करो ये पर यूनिट पर एनम हो। कभी कभी क्वेश्चन के अंदर rate of interest per month दिया होता है, आप लोग उसको पर एनम के अंदर कन्वर्ट करना, तो सिली एरर्स प्लीज नहीं करना, ठीक है। चलो अभी अपने को सबसे पहले सबने क्या बोला था, आप लोग EOQ निकाल लो, तो square root of 2ACA divided by CI। अच्छा तो नंबर्स डालो, आंसर निकालो, डैश यूनिट्स, मेरे को आंसर बता देना
2000. 2000.
2000। आगे सुन, आगे क्या पूछा है, also find relevant inventory cost. मेरे को सोच के आंसर देना। तो अभी आप लोगों को ना टी निकालना है, मेरे को बोलो सेकंड फॉर्मूला, थर्ड फॉर्मूला के कुछ भी,
कुछ भी।
दोनों में से
हाँ, दोनों से कोई भी।
कुछ भी। I am not asking your wish, I am not asking your wish, I am asking you second formula, third formula के कुछ भी,
कुछ भी।
कुछ भी, because we are trying to be finding out T at EOQ। Obviously third formula तो चलेगा ही चलेगा, जिधर थर्ड फॉर्मूला चलता है, आगे बोलो,
सेकंड भी चलता है।
उधर सेकंड तो चलता ही चलता है। अपना फर्स्ट क्वेश्चन है let's do both the things. अपना क्या जाता है वो 10 सेकंड का यार वो काम है। लिखो T is equal to A by Q into CA plus Q by 2 into CI।
3000.
हाँ तो A का वैल्यू तो 30,000 लूंगा। मेरे को बोलो Q के बदले में क्या लिखूं, एक नंबर बोलो।
EOQ
EOQ 2000.
EOQ बोले तो 2000 यूनिट इंटू CA मतलब 100 प्लस 2000 डिवाइडेड बाई 2 इंटू 1.5।
2000.
एक सेकंड, अच्छा, पक्की बात है तुम्हारा पहला आंसर TCA का और दूसरा आंसर TCI का सेम ही होएगा, because we are trying to find out T at EOQ। ये रुपीज है, लिखा करो रुपीज 3000, और आप लोग थर्ड वाला फॉर्मूला यूज कर लो, स्क्वायर रूट ऑफ 2ACACI। ये भी आंसर अप्लाई करके देख लेना, तुम्हारा आंसर 3000 ही आएगा। ये हो गया बेटा सबका?
Sir relevant inventory cost
Yes sir. हाँ sir, हो गया।
ओके, क्या बोल रहा था कोई बच्चा?
relevant inventory cost तो टी होता है ना?
हाँ तो लिखा ना इधर, inventory cost, inventory associated cost, मतलब टी। आगे क्वेश्चन नंबर 6 स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 तुम लोग पढ़ लो, दो लाइन का क्वेश्चन है बेटा, मैं क्या पढ़ूं, मेरे को सिर्फ पार्ट 1 का आंसर कैल्सी के ऊपर बता दो, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। पार्ट फर्स्ट का आंसर मेरे को कैल्सी के ऊपर बता देना, सिर्फ कैल्सी के ऊपर, कुछ प्रेजेंटेशन मत करो, सिली एरर्स नहीं करना। प्रथम ठीक है वो, प्रथम टी गलत है। सिर्फ पार्ट फर्स्ट का आंसर तो सब लोग बता दो प्लीज। पार्ट फर्स्ट के अंदर EOQ पूछा है, think what is asked and what you have to apply, think that please. Vatsal correct है।
सिली एरर्स नहीं करते। चलो you all will start, तुम्हारा टाइम खत्म हो गया। X requires 2500 units of Y per month. Y तुम्हारा मटेरियल ही होगा, लेकिन ये A नहीं है क्योंकि this is given to you for
1 month.
1 month. आप लोग का A का मतलब क्या होता है? Number of units of raw materials to be required in 1 year, तो ऑब्वियसली इंटू 12 करना पड़ेगा मेरे को। आगे the cost per order placed is ₹150। Okay, तो ये तुम्हारा CA हो जाएगा, this is cost per order place, तो ये ऑर्डरिंग कॉस्ट है। ईच यूनिट कॉस्ट ₹200। मेरे को बोलो 200 क्या हो जाएगा बेटा? ये CPU हो जाएगा। Cost of capital is 18% per annum. Cost of capital बोले तो interest cost, that is 18% per annum, तो ये तुम्हारा आई हो जाएगा। ठीक है, चलो पहले ये वाली चीजें ना एक बार पेन डाउन कर लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। तो राइट डाउन प्लीज, लिखो A is equal to 2500 into 12, 30,000 units. CA rupees 150। Please exams के अंदर लिखना CA क्या होता है, so on and so forth. ठीक है, उसके बाद CPU rupees 200, उसके बाद I 15%,
18%.
Sorry वो पिछले क्वेश्चन का था 18%। अच्छा, पहले CI निकाल लेते हैं, that CPU into I. CPU 200 into 18%, 36 per unit per annum. आगे ये वाला चीज लिखा करो पप्पा, ये लिखा करो हमेशा। आगे part first EOQ, square root of EOQ का formula square root of 2ACA upon CI। आगे सेकेंड पार्ट के अंदर मिनिमम टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट, इसका मतलब मिनिमम टी। मेरे को बोलो टी सबसे कम किधर होता है बेटा?
T सबसे कम किधर होता है? EOQ पे। तो you have to be finding out T at EOQ। लेकिन आगे क्या लिखा हुआ है? Including purchase cost. So you have to be finding out T including purchase cost. तो एक सेकेंड, तुम्हारे T के अंदर मैंने सिर्फ दो ही कॉस्ट डाला हुआ है बेटा, TCA TCI, मैंने परचेज कॉस्ट नहीं डाला हुआ। तो तुम लोग अपना T का फॉर्मूला अप्लाई करके TCA और TCI का टोटल निकाल लेना, उसके बाद परचेज कॉस्ट अलग से ऐड करके तो वो दिखा देंगे, तो और क्या, ठीक है। तो T at EOQ। अभी सुनो सुनो सुनो, दोनों काम नहीं करेंगे। I know you can apply या सेकंड फॉर्मूला या थर्ड फॉर्मूला, ठीक है, मेरे को I know that thing. मेरे को बोलो अभी दोनों में से एक ही काम करने का है, आंसर तो सेम ही आता है। मेरे को बोलो तो कौन सा करूं, सेकंड के थर्ड, कुछ भी बोल दो। थर्ड, तो चलो ठीक है, तो यहां पे लिख लो square root of 2ACACI, apply करो, राइट हैंड साइड पर आंसर डालना प्लीज, राइट हैंड साइड पे। परशवा वो करेक्ट है बेटा, 18,000 ऐड परचेज कॉस्ट। सुनो, कभी ना एक स्टूपिड सा एरर मत करना, एंड that is, याद रखना ये टी है बेटा, टी के अंदर TCA है एक साल का ऑर्डरिंग कॉस्ट, TCI है एक साल का कैरिंग कॉस्ट। तो बेटा परचेज कॉस्ट भी एक साल का ही डालने का है मेरे को, तुमको चाहिए तो लिख के रखना ताकि गलती ना हो, परचेज कॉस्ट पर एनम। मेरे को बोलो पूरे साल का परचेज कॉस्ट का फॉर्मूला क्या होता है बेटा?
Units to be purchased into
मेरे को सिंबल्स के तौर पे बोलो क्या होता है? A into CPU। तो A will be 30,000, CPU will be 200, तो ये हो जाएगा 60 lakhs, total आ जाएगा 60,18,000। Kunal please check your answer. Third, आगे number of orders per annum, तो यहां पे लिखना number of orders per annum. अच्छा मेरे को बोलो number of orders per annum का अगर इंडिपेंडेंट कुछ फॉर्मूला बनाने का रहेगा तो तुम लोग क्या बनाओगे? हम लोगों ने तो लिखा भी था वैसे तो, A upon Q।
A upon
हम लोगों ने जब भी मेरे ख्याल से TCA का फॉर्मूला लिखा तो हम लोगों ने वहां पर लिखा भी था शायद, बहुत ऊपर चला गया, अरे यार मिल जाए यार, हाँ यहाँ पे number of orders A by Q।
तो पूरे साल के अंदर 30,000 यूनिट खरीदेंगे बेटा, एक बारी में 500 खरीदेंगे, तो पूरे साल के अंदर हम लोग 60 ऑर्डर्स प्लेस करेंगे, ठीक है। आगे फोर्थ, अब ये जो फोर्थ है ना, ये मेरे को एक्सप्लेन करने के लिए देना, उससे पहले नहीं लिखना। क्या पूछा है? Inventory cycle. Okay, inventory cycle का मतलब मैंने आगे एक्सप्लेन भी किया है, number of days after which an order is placed, इसका भी मतलब मैंने एक्सप्लेन किया है। How frequently an order for material is placed. देखो इसका मतलब क्या है, पूरे साल के अंदर आप कितने ऑर्डर्स प्लेस करोगे बेटा? 60। तो यहां पर आपका हर ऑर्डर कितने दिनों के बाद जाएगा, या फिर दो ऑर्डर्स के बीच में गैप कितना होगा। Okay, you want that. सुनो, COSTING FM के अंदर चलता है, अगर आंसर्स राउंड नंबर्स नहीं आ रहा ना, you can assume 360 days in a year, चलेगा वो वाला चीज, ठीक है। तो सब लोग पहले मेरे साथ जरा लिखना, अज्यूमिंग 360 डेज। तुम लोग 365 लेकर भी करोगे कोई एरर नहीं है, just if in case you are, तुमको पता चल जाता है कि 360 लेने से राउंड नंबर वो आ जाएगा, तो आप लोग 360 वो ले लोगे अजम्पशन मार के तो भी चलेगा, 365 लोगे तो भी चलेगा। अच्छा देखो, अभी एक मिनट के लिए वेट करो। देखो पूरे साल के अंदर कितने ऑर्डर्स प्लेस करोगे? 60। तो पूरे साल के अंदर कितने डेज हैं बेटा? 360। मतलब एक ऑर्डर कितने डेज के बाद जाएगा? 6 डेज, ठीक है। वेट करना, वेट करना। और अगर आपको ऐसे करने का है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे करने का है ना, तो मेरे को नंबर ऑफ ऑर्डर्स की जरूरत है जो आप निकाल सकते हो। निकालने के लिए आपको मेरे ख्याल से 10 सेकंड ही किया था। अगर ऐसे नहीं करने का तो वो 10 सेकंड भी नहीं वेस्ट करना, तो आप लोग फिर ऐसे करो, ध्यान से सुनना, 60 ऑर्डर्स प्लेस करना मतलब साल के अंदर 30,000 यूनिट खरीदना। एक ऑर्डर प्लेस करना मतलब एक नंबर बोलो ना,
200 units.
मतलब 500 यूनिट्स खरीदना। इस क्वेश्चन के अंदर जो EOQ था वो 500 था ना बेटा, बस आप लोग ऐसे कर लो तो 6 डेज आ जाएगा, ठीक है। पहले ये वाला चीज कॉपी करो, फिर तुमको एक लाइन बताता हूं। पहले ये कॉपी करो,
तो आप जैसे लिखे ऐसे।
हाँ वैसे लिखो, वैसे लिखो।
सुनो, देखो एक लाइन बोलता हूं, that line is this entire question only जो मैं लाइन बोलने वाला हूं। मैं उस लाइन के ना फिल इन the blanks वो छोड़ने वाला हूं, that you will have to try to tell me once I complete the line. After every dash days, don't speak, after every dash days I pick up my phone and order dash units. This will happen dash times in the year and my total cost including purchase cost for the entire year will work out to dash. You all have thought the numbers, now I am speaking the answer. You all have thought the numbers in your mind?
Yes, sir.
ठीक है. So after every 6 days I pick up my phone and order 500 units. This will happen 60 times in a year and my total cost including purchase cost for the entire year will work out to 60,18,000. Is this line clear?
Yes, sir.
ठीक है, तो तुमको ये सब चीजों का मतलब मेरे ख्याल से समझ में आ गया है हम लोग क्या काम कर रहे हैं। ठीक है, सुनो, मैंने अभी तक तुमको एक चीज हमेशा बोला कि ए का मतलब होता है number of units of raw materials to be purchased in 1 year. लेकिन जरा सोचो, अगर कोई कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ही नहीं है, ट्रेडिंग कंपनी है, तो वो लोग क्या खरीद के बेचता होगा? Finish goods. तो तब रॉ मटेरियल के बदले में फिनिश गुड्स आ जाएगा। That will be the only thing, क्योंकि वो लोग फिनिश गुड्स खरीद के आगे बेचते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन जो तुम लोग स्टार्ट कर रहे हो, तुम लोग खत्म कर रहे हो, उससे पहले शॉर्ट्स पढ़ रहा हूं। You can assume 360 days in a year in costing and NFM by writing a note for it. Ensure that A is for 1 year and CI is per unit per annum. तो सिली एरर्स मत करना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 आप लोग स्टार्ट करके खत्म करने वाले हो। सुनो, तुम लोग ये वाला क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट करो, मैं तुमको हेल्प भी नहीं कर रहा हूं तो पढ़ने के अंदर एक बार पढ़ लो, then I make the format for it, you can fit in your numbers in that particular format. ठीक है, आप लोग पढ़ लो पहले एक बार। सुनो, तुम लोगों ने पढ़ लिया कि नहीं, पहले एक काम जरा वो कर लो। You make this statement and then I'll show the question once more, then in that case you all can read and finish it off. ठीक है, एक सुपर ग्रो है, जितने टाइप ऑफ रॉ मटेरियल होंगे सबके लिए अलग अलग चीज ही करने का, और एक नेचर्स ओन है। ए लिख लेने का डैश बैग्स दोनों के लिए, CA लिख लेने का रुपीस, CI इस क्वेश्चन के अंदर डायरेक्टली दिया हुआ है रुपीस, सब कुछ वो दिया हुआ है मेरे ख्याल से। उसके बाद तुम्हारा पार्ट फर्स्ट, तुम लोग को EOQ पूछा हुआ है, उसका फॉर्मूला इधर लिख लेना, इधर अप्लाई करना, इधर अप्लाई करना, इधर आंसर आ जाएगा डैश बैग्स डैश बैग्स, ठीक है। सेकेंड के अंदर तुम लोग को T पूछा हुआ है, T के लिए तुम लोग कोई भी फॉर्मूला लिख सकते हो। चलो इस बार ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर देना, A by Q into CA plus Q by 2 into CI। दूसरा वाला भी करोगे आंसर तो सेम ही आएगा, इधर अप्लाई कर देना, इधर अप्लाई कर देना, इधर आंसर आ जाएगा, इधर आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड, उन लोगों ने नंबर ऑफ डिलीवरीज पूछा हुआ है, नंबर ऑफ डिलीवरीज बोले तो नंबर ऑफ ऑर्डर्स ओनली, तो number of orders per annum, उसका formula is A by Q। तुम्हारे पास 3 मिनट हैं, 4 मिनट हैं, खत्म करो। ये कॉपी कर लो, then I will change it. I am changing to the question please, खत्म करो। मेरे को सिर्फ लास्ट वाला answer I will be knowing, 20 and 16 आएगा शायद, यहाँ 16 and 20, 20 and 16।
Yes sir, 20 and 44 18.
चलिए गाइस, I think उससे तुम्हारा काम खत्म हो जाता है। सुनो अभी ना, this was just a practice question यार। सुनो अभी इस क्वेश्चन से ना तुमको कुछ बताने वाला हूं, ध्यान से सुनना मेरी बात। शुरू में ना अपना एक अजम्पशन किया था, एक अजम्पशन अपना था कि CPU is constant and known to you in advance. मैंने तुमको बोला था 3 क्वेश्चंस के बाद निकाल दूंगा, ठीक है, तो निकालने का ट्राई करते हैं फिर। ध्यान से मेरा एग्जाम्पल सुनना क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन तुमको ट्राई मारने का है। That is the type of the question जो एग्जाम्स के अंदर आएंगे। अभी तक जो मैंने करवाया वो चिंदी चीज थी, ठीक है। अब बराबर से सुनो, देखो ये तुम्हारा पिछला वाला क्वेश्चन है, इसी से अपना एग्जाम्पल एक्सप्लेन कर देता हूं। अभी ना आज तक सदियों से ना हमारा ये जो फैमिली बिजनेस है वहां पे यही चीज होता था। हम लोग हर 6 दिन के बाद सप्लायर को बोलते थे कि ना 500 यूनिट का ऑर्डर मैं देखो प्लेस कर रहा हूं, गुड्स भेज दे। ऐसा साल के ना 60 टाइम्स करते थे। टोटल कॉस्ट इतना आता था। अभी मैंने ये वाला बिजनेस ज्वाइन किया, मैं इरिटेट हो गया। मेरे को सप्लायर अच्छा ही नहीं लगता था, लेकिन उस सप्लायर के अलावा और कोई बंदा था भी नहीं जो ऐसा गुड सप्लाई करे। तो मैं एक दिन सप्लायर के पास गया मिठाई का डब्बा लेके। सप्लायर को बोला, भाई आज तक ना मेरे पापा, ग्रैंडफादर, ग्रेट ग्रैंडफादर सदियों से तुझसे 500 यूनिट खरीदते थे, तू हर यूनिट अपने को 200 रुपए के अंदर देता था। बोलता हाँ। बोलता पहले मिठाई खा लेता हूं। उसने पूरी मिठाई तो खा ली, ठीक है। तो मैं उसके पास गया और मैंने उसको बोला, सुन थोड़ा सा ना सिस्टम अपने को बदलना पड़ेगा। बोलता क्या बदलने का है तुमको? मैंने बोला सुन, मैं सोच रहा हूं कि ना अब से तुझसे एक बारी में 500 यूनिट का ऑर्डर तेरे को मत दूं, 1000 यूनिट का ऑर्डर प्लेस करूं। बोलता ठीक है कर। मैंने बोला कर की बात नहीं है बेटा, तू मेरे को ये चीज बता कि तू मेरे को हर यूनिट कितने का देगा। बोलता 200 रुपए का देगा। मैंने बोला तू क्या पागल है, पापा जब ही तेरे को 500 यूनिट का ऑर्डर प्लेस करता था तू 200 का देता था, मैं तेरे को हर एक यूनिट, सॉरी मैं तेरे को 1000 यूनिट्स को ऑर्डर देगा एक बारी में, थोड़ा सा डिस्काउंट तो दे। बोलता साहब ऑल रिस्पेक्ट टू you, लेकिन डिस्काउंट नहीं देता मैं। मैंने बोला थोड़ा सा। बोलता थोड़ा बोला वो कुछ नहीं। बोला इत्तू सा। बोलता कोई डिस्काउंट विस्काउंट नहीं सर। अब जरा सोचो मेरा EOQ कितना है, बोलो तुम लोग, मेरा EOQ कितना है?
500।
5। लेकिन मैं सोच रहा हूं कि एक बारी में कितना यूनिट्स खरीदूं बेटा? 1000, ठीक है। मैं एक बारी में कितना यूनिट्स खरीदूं? 1000, मैं ऐसा सोच रहा हूं, ठीक है। जरा सोचो, मैं तभी ये वाला काम करूंगा अगर मेरा कॉस्ट कम होएगा। तो कॉस्ट निकालना स्टार्ट करते हैं, तुम लोग मत निकालना। टी पहले मेरे को जरा बोलो, टी के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज करूं? सेकंड फॉर्मूला, थर्ड फॉर्मूला के कुछ भी? सेकंड। अभी थर्ड फॉर्मूला अप्लाई नहीं हो सकता, मेरे को बोलो क्यों?
ये के करेगा।
क्योंकि this is not EOQ।
नहीं दिया।
तो एक सेकंड, तुम लोग अप्लाई नहीं करना प्लीज, मेरे को कैल्सी नहीं चाहिए तुम्हारा। ये जो भी आंसर आएगा ना, पक्की बात है ये 18,000 से तो ज्यादा ही आएगा। तुम लोग मेरे को बोलो कि मेरे को कैसे मालूम?
ज्यादा लगेगा ना सर। क्वांटिटी में था ना। सर वो मिनिमम
सुनो, हाँ, only the last answer I think is correct.
क्या तो
ये नहीं बोलने का कि सर वो ज्यादा लगेगा, obviously that is a wrong answer. पूरे साल के अंदर तो उतना ही लगने वाला है ना, that is 30,000। बस आप एक बारी में 1000 खरीद रहे हो तो पूरे साल का क्वांटिटी तो वही रहेगा, लेकिन तुमको ये समझ में आएगा this 18,000 was the least figure of T ever possible because this was T at EOQ। अगर आप EOQ के अलावा कुछ भी ऑर्डर करोगे तुम्हारा कॉस्ट बढ़ेगा ना फिर,
Yes sir.
Correct no? तो मेरे को नहीं मालूम आंसर क्या आएगा, लेकिन मेरे को ये जरूर मालूम है कि आंसर 18,000 से तो ज्यादा ही आएगा यार। ओके, और अगर वो घोंचू सप्लायर साला मेरे को डिस्काउंट नहीं देता तो अभी भी मेरे को जरा बोलो, एक बारी में 1000 खरीद रहा हूं, पूरे साल के अंदर कितना खरीदने वाला हूं? 30,000।
33,000.
अगर वो डिस्काउंट नहीं देगा तो हर एक यूनिट 200 का ही पड़ेगा, ठीक है। तो टोटल कॉस्ट मेरा 60 लाख ही रहेगा। तुमको समझ में आएगा my this cost will definitely be higher than this particular cost now.
Yes.
और उसका रीजन भी मैं तुम लोगों को फिर से चलो वो बोल देता हूं। तू इसके लिए जा या इसके लिए जा, तेरा परचेस कॉस्ट तो सेम ही रहेगा। ओके, अगर तेरा परचेस कॉस्ट सेम रहता है, try to minimize your other cost. Your other cost is nothing but T. T gets minimized at EOQ. That is why we all say no, EOQ is the best option. तुमको समझा जो मैं बोला? ठीक है। तो अभी तक which is the best option यार, बोलो मेरे को अभी तक which is the best option? तो EOQ is the best option. I should order कितना units at one time? 500। Okay, so therefore that is the best option. उधर कॉस्ट सबसे कम ही होएगा। मेरे को थोड़ा सा बुरा लग गया, उसने डिस्काउंट नहीं दिया, लेकिन I don't lose hope. Businessman हूं यार। मैंने उस बंदे को पूछा, मैंने बोला चल ठीक है यार, तेरे से इतने सालों का रिश्ता है, इन this case 1000 नहीं, चल मैं तुझसे एक बारी में 2000 खरीदेगा, फिर तू कितने का डिस्काउंट देगा? बोलता साहब नो ऑफेंस अगेन, डिस्काउंट नहीं मांगना मुझसे, मेरे को बहुत गुस्सा आता है।
तुमको समझेगा अभी एक चीज, अगर वो अभी भी डिस्काउंट नहीं देता ना, this option will become worser than the option of 1000 also, क्योंकि as one girl rightly told in that graph ना, in that graph no, ये वाला फिगर जो है EOQ वाला फिगर कितने का है? 500। तू जितना इससे दूर जाता रहेगा तेरा T उतना बढ़ता रहेगा। तुमको समझ में आता है?
हाँ सर।
और अगर वो बंदा मेरे को डिस्काउंट नहीं देता, मेरा कॉस्ट और बढ़ जाएगा। तो अभी तक मेरे को बोलो which is the best option? 500 is the best. I should go for EOQ. EOQ is the best option यार। ओके, लेकिन कब तक? इस बार ना मेरे को सच्ची में बुरा लग गया। मैंने सप्लायर को बोला देख अब मैं तेरे को एक सॉलिड ऑफर देने वाला है, तू मेरे को मना कर ही नहीं पाएगा। सप्लायर बोलते हैं ऑफर तो दे। मैंने बोला एक बारी में तुझसे 5000 यूनिट खरीदेगा, कितने का डिस्काउंट देगा? बोलता साहब कोई डिस्काउंट नहीं देगा, गेट आउट फ्रॉम here. तुमको समझ में आएगा 5000 will become worser than 1000 and 2000 वाला ऑप्शन आल्सो, कॉस्ट और बढ़ जाएगा यार। मेरे को इस बारी में, इस बार सच्ची में बुरा लग गया, हार्ट वाज पेनिंग। मैंने उस बंदे को बोला सुन, लास्ट ऑफर तेरे को देगा, अगर तूने अभी भी डिस्काउंट नहीं दिया मैं तुझसे खरीदना बंद कर देगा। बोलता साहब ऑफर तो दो। मैंने बोला एक बारी में तुझसे 10,000 यूनिट खरीदता है, कितने का डिस्काउंट देगा? बोलता sir get out from here, कभी वापस नहीं आने का। मेरे को सच्ची बुरा लग गया, मैं निकल गया उधर से। सप्लायर का मेरे को फोन आया, सर वापस आओ ना एक बार, आप तो ऐसे ही बुरा मान गए, वापस आओ एक बार। मैं वापस गया, मैं बोला क्या हुआ? बोलता सर लास्ट के बाद एक और लास्ट ऑफर दो ना सर। मैंने बोला इतने ऑफर तो दिए साले तेरे को। ओके, बोलता सर एक लास्ट के बाद लास्ट ऑफर दो ना प्लीज। मैंने बोला चल ठीक है, एक बारी में तुझसे 15,000 यूनिट खरीदेगा तो कितने का डिस्काउंट देगा? बोलता साहब ये आपने करेक्ट ऑफर दिया, अगर आप एक बारी में 15,000 यूनिट खरीदोगे ना तो मैं आपको 10% का डिस्काउंट देता है। मैंने बोला चल ठीक है, आज सिचुएशन बदल जाएगा, तुमको समझ में आएगा। अगर मैंने आज उससे एक बारी में 15,000 यूनिट खरीदे ना, पक्की बात है मेरा ये जो टी है ना ये बहुत ज्यादा आएगा। मेरे को बोलो, मेरे को कैसे मालूम कि बहुत ज्यादा आएगा?
दूर जा रहा सर।
मैं उस ग्राफ के अंदर EOQ से बहुत ज्यादा दूर जा रहा है तो ऑब्वियसली मेरा टी बहुत बढ़ जाएगा। लेकिन आज शायद चलेगा क्योंकि आज हर यूनिट मेरे को 200 के बदले में कितने का मिल जाएगा? 180। सबको समझा? 10% का डिस्काउंट काट के तो ये वाला फिगर कितना हो जाएगा? 54 लाख। आज मैं तुमको डायरेक्टली नहीं बोल सकता एक्सेप्ट the offer के रिजेक्ट the offer, मैं डायरेक्टली नहीं बोल सकता। तुमको समझ में आएगा। EOQ का एक एडवांटेज है कि तुम्हारा टी कम है, लेकिन एक डिसएडवांटेज भी तो है, ये ज्यादा है।
ऑफर का एक एडवांटेज है, ये कम है, लेकिन एक डिसएडवांटेज भी तो है, ये ज्यादा है। तो अभी मैं कैसे डिसाइड करूं? तो तुम लोग मेरे को बोलो कि कैसे डिसाइड करूं।
फाइंड कर लेते थे।
सर टोटल कॉस्ट निकाल लेंगे और क्या, यहां पर कॉस्ट कितना है 60,18,000। सर आप यहां पर कॉस्ट निकालो, जिधर भी कॉस्ट कम होएगा that option is a better option. सबको समझ में आ गया?
Yes sir.
बस मेरे को तुम्हारे दिमाग के अंदर एक चीज घुसाने का था, I hope I have done that. आज तक मैं बोलता था कि यार परचेस कॉस्ट यूजलेस है, वो यूजलेस इसलिए है क्योंकि वो बंदा डिस्काउंट नहीं देता था, लेकिन अगर वो बंदा मेरे को बल्क डिस्काउंट देगा ना तो that time मेरे को परचेस कॉस्ट भी कंसिडर करना पड़ेगा क्योंकि वो भी चेंज होएगा। मैं आज तक परचेस कॉस्ट क्यों इग्नोर करता था बोलो? क्योंकि वो कांस्टेंट था, लेकिन अगर बदलेगा तो मेरे को फिर लेना पड़ेगा ना बेटा। ओके, अगर कोई तेरे को डिस्काउंट देता है तो तू डिस्काउंट के बारे में सोचेगा कि नहीं सोचेगा यार? ओके, तो सोचना पड़ेगा ना अपने को। ये जो है 60 लाख है, ये जो है 54 लाख है, 6 लाख रुपए का डिस्काउंट तो मिल ही रहा है ना। तो यहां पर आप लोग देख लो कि एक्स्ट्रा कॉस्ट वो कितना लग रहा है, and accordingly you all make your decision. Next question तुमको सॉल्व करना है, मेरे को नहीं करना है। बराबर से सोचना, बराबर से सोचना, रफ के अंदर कर लो, that is all okay, okay, लेकिन you will have to try to be doing it. तुम लोग शॉर्ट्स पढ़ोगे मेरे को वो भी चलेगा, ठीक है, पढ़ो। X Limited for some time has been buying inventory at random till recently it switched over to EOQ system of buying. तो पहले वो लोग एक बारी में कुछ भी खरीद लेते थे, but now they all buy based upon EOQ, ठीक है। तो अभी वो लोग EOQ system पर हैं। The firm's annual requirement is 12,000 unit, तो ये A हो जाएगा। The cost of carrying inventory is 15 per unit per annum, ये CI हो जाएगा। The ordering cost is rupees 400 per order, ये CA हो जाएगा। अभी ये तीन लाइन, ढाई लाइन बराबर से पढ़ना सब लोग। One supplier has approached the purchase manager with a proposal that if the company buys all the 12,000 units at one time, then he would give 10% discount in the purchase price, which is rupees 100 per unit. तुमको ऑफर समझा क्या हुआ?
ऑफर के अंदर सप्लायर ने क्या बोला कि भाई तू सारा का सारा 12,000 अगर एक ही बारी में खरीदेगा ना तो हम लोग तेरे को डिस्काउंट देगा। कितने परसेंट का डिस्काउंट देगा बेटा? 10%। Is this okay? Decide whether the proposal should be accepted और नॉट। अभी बस एक चीज तुम लोग को नहीं मालूम, ये वाला क्वेश्चन आप लोग बिल्कुल ऐसे ही सॉल्व करना, एक बार ऑफर के अंदर, सॉरी एक बार EOQ के अंदर और एक बार ऑफर के अंदर, ठीक है। बस एक चीज जो मेरे को बोलने का है, जो मैंने पिछले एग्जांपल के अंदर नहीं बोला, मेरे को जरा बोलो CI तुम लोगों ने तीन क्वेश्चंस के अंदर कैसे कंप्यूट किया? CI कैसे कंप्यूट करते थे?
P into I.
CPU into I। तो याद रखना अगर कभी CPU बदलता है, आगे बोलो आगे बोलो,
P I
तो CI भी बदलेगा। वो वाला चीज मैंने जानबूझ के इंप्लीमेंट नहीं किया था in the last question because I wanted to tell you now, ताकि you all can do that yourself, ठीक है। Whenever CPU will change, CI will change. Apart from that, whenever there is a discount to evaluate the offer should be accepted or not, find T including purchase cost, जो मेरे एग्जाम्पल के अंदर भी था। तो अभी तुम लोग क्या करो, तुम लोग को मेरे को दो आंसर देने हैं, दो आंसर देने हैं, one under EOQ, one under offer. I will do the toughest work, I will select whatever is lower, ठीक है। But you have to work out both those cost and you have to send it to me, ठीक है। तुम्हारे पास यहाँ पे 7 मिनट है आंसर निकालने के लिए, ट्राई मारो सॉलिड। रफ में रफ में रफ में, I take care of the presentations. Roshan आपका आंसर गलत है बेटा। देखने का EOQ का फॉर्मूला जो T वाला है किधर यूज कर सकते हो किधर नहीं यूज कर सकते। परसों आपने ऑर्डरिंग कॉस्ट तो लिया ही नहीं ऑफर के अंदर। जिन लोगों का गलत है मैं उनको बोल रहा हूँ बस। रोशन गलत है, परशुआ करेक्ट रॉन्ग है। चलो स्टार्ट करके ख़त्म करते हैं। ओके लिखिए ज़रा प्लीज़।
Yes sir, बस वो गलती तो 400 नहीं है।
हाँ तो then it is okay, ठीक है। चलो ए अपना 12,000 यूनिट्स, Shridhar wrong है, अभिषेक गलत है, अभिषेक यादव भी गलत है, हितांश्री भी गलत है। चलो ठीक है, we all are solving now. अच्छा, A is 12,000 units, CA I think is rupees 400, CI is rupees 15 per unit per annum. बस मेरे ख्याल से यही चीज़ें थी ना अपने पास। अच्छा, CPU जो है 100 है, वो लास्ट के अंदर अपने को दिया हुआ है, CPU is rupees 100। Vijit वो गलत है बेटा, जो EOQ वाला आंसर है वो गलत है। चलो सुनो, अभी सबसे पहले although this is not compulsory but still I am doing it. EOQ is equal to, ये कंपल्सरी नहीं है निकालना, तुमको भी समझ में आ जाएगा, it is not compulsory, वो पूछा नहीं हुआ, उसके बगैर भी अपना काम हो जाएगा। Square root of 2 into 12,000 into 400 upon 15, 800 units. इसके बाद लिखना T including purchase cost under. सबसे पहले EOQ कर लेते हैं। अच्छा, मेरे को बोलो सेकंड फॉर्मूला, थर्ड फॉर्मूला के कुछ भी, मेरे को तुम्हारी मर्जी मत बोलो, मेरे को बोलो सेकंड फॉर्मूला, थर्ड फॉर्मूला के कुछ भी, कुछ भी अप्लाई कर सकता हूं।
कुछ भी।
तुमको ये चीज समझ में आएगा, अगर थर्ड फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो इनफैक्ट तुमको ये 800 की भी जरूरत नहीं है वैसे। तुमको समझा मैं क्या बोला?
हाँ सर।
ओके, लेकिन अगर सेकंड वाला फॉर्मूला अप्लाई करने का मन है तो अपने को 800 की जरूरत है। ओके, इस क्वेश्चन के लिए I am doing both ताकि at least during the revision time there is no problem. ठीक है, तो A by Q into CA plus Q by 2 into CI। तो A जो है 12,000 है divided by 800 into 400 plus 800 upon 2 into 15, तो ये आ जाएगा 12,000। या फिर और square root of 2 A CA CI square root of 2 into 12,000 into 400 into 15। Answer तुम्हारा वही आएगा, तो अभी वो फिर से मत लिखना please. Add purchase cost is equal to A into CPU ए जो है कितना है बेटा, ए जो है 30,000,
12,000.
सॉरी वो पिछले क्वेश्चन का, हाँ सॉरी 12,000 इंटू 100, 12 लाख, 12,12,000। अभी ऑफर सुनो, not compulsory लेकिन ऐसा करो, ऑफर का ना टर्म्स आगे ब्रैकेट के अंदर लिख दिया करो। सप्लायर ने क्या बोला था, एक बारी में अगर 12,000 यूनिट खरीदता है ना मुझसे, मतलब Q will be 12,000, तो वो डिस्काउंट दे देगा कितने का, 10% का। ये लिखा करो, it be better, not compulsory, okay, but write it. T is equal to, मेरे को बोलो सेकेंड फॉर्मूला, थर्ड फॉर्मूला के कुछ भी,
Second.
Second. अभी थर्ड फॉर्मूला तो चल ही नहीं सकता क्योंकि in this particular case this is not EOQ, ठीक है। तो A by Q into CA plus Q by 2 into CI, A by Q 12,000 upon 12,000 into 400 plus 12,000 divided by 2 into, ये वाला जो फिगर है मैं वर्किंग नोट के थ्रू लाऊंगा, although most of people got it वो correct only, but I will compute it in just a while. आगे add purchase cost, A into CPU 12,000 into, अच्छा वो बंदा अपने को डिस्काउंट कितने का देगा बेटा, 10% ना, तो हर एक यूनिट कितने का पड़ जाएगा, 90, ठीक है। तो जब वो वाला नंबर आ जाएगा 10,80,000 के साथ ऐड कर देंगे तो टोटल आ जाएगा। उसके बाद मेरे को 2 लाइन या 3 लाइन कंक्लूजन के लिए चाहिए। उसके बाद लिखेंगे working note 1, calculation of new CI। सुनो, कैलकुलेशन ऑफ न्यू CI, बराबर से सुनना, कैलकुलेशन ऑफ न्यू CI, एक मिनट, तो वो लिखना ही स्टार्ट करो। चलो, old CI is equal to old CPU into I। मेरे पास आई नहीं है तो पहले मैं ना आई निकालने जा रहा हूं। I tell you some other ways also, लेकिन पहले ये वाला चीज लिखो। तो पहले तुम्हारा CI 15 था, तब तुम्हारा CPU 100 था इंटू आई, तो आई पहले 15% था। अभी अपने को न्यू CI चाहिए, that will be new CPU into I।
अच्छा मेरे को जरा बोलो, अभी तुम्हारा CPU बेटा कम होकर कितना हो जाएगा?
90।
90 इंटू I तो 15% ही रहेगा, 13.5 पर यूनिट पर एनम। ऊपर जाओ, CI के बदले में 13.5 लिखो, सम खत्म करो पहले, उसके बाद कुछ और बोलता हूं। तो ये जो 13.5 है ये इधर आ जाएगा 13.5, ये कितना आता है बेटा 81,400 ना।
Yes.
तो देखो ऑब्वियसली दिखाई देता है वो अपने को, ये वाला कॉस्ट बढ़ गया, लेकिन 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 ये वाला जो कॉस्ट है कम हो गया, ठीक है। टोटल करेंगे 1161,400। अच्छा मेरे को बोलो दोनों के अंदर से which option is better?
Second वाला।
Second. तो यहां पे लिख देना accept the offer as T including purchase cost is lower. सुनो मेरे को 2 मिनट और देना और बराबर से सुनना। Now I am saying something for examination purpose. देखो एग्जाम के अंदर वर्किंग नोट 1 बनाओ अगर टाइम है तो, ओके, हमेशा बनाना, हमेशा बनाना, टाइम होएगा एग्जाम्स के अंदर। लेकिन अगर कभी कोई और सम के अंदर अटक गए, इस सम के लिए ज्यादा टाइम नहीं होएगा ना, तो क्या कर लेना, वर्किंग नोट 1 मत बनाओ, उसको मारो गोली। तुम्हारा CI पहले कितना था 15, कॉमन सेंस है, अगर CPU 10% से कम होएगा, कोई आगे बोलेगा तो CI भी 10% से कम हो जाएगा। तो यहां पे 15 लिख के ना इंटू 90% कर देना, क्योंकि वो वाला discount will reduce your CI also. Is this okay?
एग्जाम्स के अंदर नोट बनाओ ऑलवेज बेटर, लेकिन अगर टाइम नहीं है ऐसा काम कर देना, वो चल जाएगा। मैक्सिमम एग्जामिनर अगर थोड़ा सा वो संकी होएगा, half mark he might deduct, okay that also, तो लॉजिकली he should not be, ठीक है। अच्छा, ये एक चीज वो हो गया। आप लोग एक काम जरा करो, यहां पे ना two lines you all try to be writing more, तो यहां पे लिखो और, या actually this is और to your presentation over here, ये जो एक किया ना, ये वाला और ये वाला, ठीक है, मैं इसी का एक प्रेजेंटेशन वो और दे रहा हूं, या फिर ऐसे you all can write down alternate presentation. अच्छा
सर एक बार स्क्रॉल अप करो ना,
सॉरी,
थोड़ा सा स्क्रॉल अप करो ना।
ठीक है ठीक है, सुनो, हाँ वत्सल, सो that's okay, ठीक है, सुनो, अभी कई लोग क्या करते हैं ना, ऐसा लिखते हैं, यहां पे लिखो इवैल्यूएशन ऑफ ऑफर। मेरे को जरा बोलो, अगर ऑफर के लिए जाओगे तो एक एडवांटेज है, मेरे को बोलो एडवांटेज क्या है?
10% डिस्काउंट।
अपने को डिस्काउंट मिलेगा, तो डिस्काउंट से तुम्हारा कॉस्ट कम हो जाएगा, तो यहां पे you all can write down discount received, या फिर डिस्काउंट टू बी रिसीव्ड लिख दो। तो 12,000 यूनिट इंटू 10, 1,20,000।
सर ये कॉपी करना है।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, तो कई बुक्स ना प्रेजेंटेशन ऐसे कर लेता है, instead of doing like you know this part of EOQ separately, this part of EOQ तो सेपरेटली, वो लोग ऐसे कर लेता है इवैल्यूएशन ऑफ the offer. तो ऑफर का एडवांटेज क्या है? डिस्काउंट मिलेगा, तो वो बेनिफिट है। लेकिन मेरे को बोलो एक डिसएडवांटेज भी तो है, मेरे को बोलो डिसएडवांटेज क्या है? टी एक्स्ट्रा लग जाएगा, तो यहां पे एक्स्ट्रा टी लिख लो। फिर आपको टी ना दोनों जगह पर कंप्यूट करना पड़ेगा। अभी वो मैं कर चुका हूं तो इसलिए मैं फिर से वो नहीं कर रहा हूं। ऑफर के अंदर 81,400 है, आगे बोलो, आगे बोलो, वहां पे 12,000 है, तो 81,400 माइनस 12,000, 69,400।
12,000 है।
तो ये जो 50,600 है ना, this is net benefit, no?
Yes sir.
अगर तुम लोग ये दोनों फिगर्स को सब्ट्रैक्ट भी करते बेटा तो भी 50,600 ही आता है ना अपना।
हाँ सर।
ओके, तो instead of doing that particular thing, there are some books who do the presentation in this particular manner, ठीक है, and then they all write down as there is net benefit, Accept the offer. तुमको ऐसा प्रेजेंटेशन भी करने का है तो वो चल जाएगा, ठीक है। चलो, with this we are ending away with our lecture now.
Yes sir.